तो दोस्तों आज है संडे और हम बनाने वाले हैं कुस तो बढ़िया सी चटनी क्यों पारूल किस चीज की चटनी बन रही है धनिया पुदीने की चटनी बन देश्में और बहुत सरे चीज डलने वाली है और इतना सारा देखो यह गाय को किलाने वाली चीज जो है यह हम न्या थिदर वार भटी करुटी कर दिडिद में और अठे़ द्टी मोटी हाँ आराम से आप इन को निकाल सकते हो लग से तो पारूल क्या का डाला उला TWO गत Yok जादा पुदीन चंश जाधा पुदिना कम और दोस्तों यह हमारे पास में एक ब्लेंडर है मिक्सियां पर है नहीं तो इसका हम दुर्पियोग करने वाले हैं चटनी बनाने के लिए देखते हैं हो पाता है कि नहीं थोड़ा सा गार्लिक और में डालने वाले हो खूब सारी हारी मिच इसमें अपने इसमें दू मेची डाल दिया है अब थोड़ा सा पानी डाले थोड़ा सा पानी ठीक है लेट्स ट्राइव विदाउट वाटर देखो टेबल पे बहुत ही साफसूतरी टेबल कली साफ करी है अभी हमें ढूनना है इसका धकन वो यह रहा मिलिया अगर आपको गैस करना हो बि देख मोर दन फिप्टें विल काउंट इट लेटर बाकी थोड़ा से नीबु पी टालना था ठीक है एक बार पहले से को गुमा के ट्राइक कर लेता है नीबु तो पानी टालेंगे है तो दोस्तों पानी की गमें की चलते हम यह देख पारेंगी कुछ भी इमूव नहीं हो पानी डालेंगे दिस टेक टू अप्टर थोड़ा सा पानी और अभी तो मैंने उसे फसा दिया है उचली नहीं रहे है टेक थ्री इसको ऐसे करना पड़ेगा तो हम वो काम करने की कोशिश करें जिसके लिए नहीं बनाए है इसमें पानी थोड़ा डालना पड़ेगा तभी यह ठीक से काम करता है बट्पिक हम चटनी बना रहे हैं ज्यादा पानी नहीं डाल सकते अब किया जा रहा है इसमें टॉप फॉर सेकेंड राओं देखते हैं सक्सेस्फुल होगी कि नहीं और डॉलो हमने लास्ट टाइम ज खुलान के वह घंड़ें बनाते हुए हमेशाल दबा के खाई है कि आसे अधिया हरी वाली चटनी दही के साथ वाली चटनी भाई गुड़गों में जो मिलती थी ओह हो हुआ है बंद के ठीक दुरत नी जाए इसको एसे उपर रख दो नहीं नहीं उचल की नहीं आएगा हाँ बजय कर लो क्या यह हो पाएगा दोस्तों एक गंडे चार्च करने के वाद में 15 बार चलता है जिसमें से हम इसे कफी बार अभी चला चुके होंगे इसको दुबारा एक बार च करना पड़ेगा हाथ करने पड़ेगा फिर और कितना कर रहा है तो डालो तुम नेक्स वाले में डालेंगे ना एक साथ ही इसको निकाल दाते हैं ओके हाँ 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 हम सीगेंगे और हम नुमबर बन चैटनी मेकर बनेंगे हाँ हाँ जिन्दी की का यही है हमारा हाँ रही पर इस पर टू इपन्स हो थीशे इन्हां तर्टी तेट सेबल के उन्ड़त कांटिंग करी सुछाई हो है यह फाल्राइल तृट इस को बिना चार्ज करें हम यह चटनी कंप्लीट कर पाएंगे दिखते हैं आज हमने इतनी सारी चटनी बना ही है पूरे मनाली गाहों के लिए क्यों परूल कोई दाम और गनाइस करने वाले लग रहे हैं इतनी सारी चटनी इसके अंदर आपर बन चुकी है अक्रोड का भी कुछ बनाते हैं हम एक दिन और यहां की लोकल डिश पारूल टेक्स चैलेंज सीडू चैलेंज और उसमें डालने हूं गया पॉपी सीट्स करेंगे जुगाड तो यह दो कटोरी बढ़के हमने यह पे चटनी आप नहीं है जो कि हम एक मीशिप्ट करने वह ज्यादा बरतन ही है ना बरतन की कमी के चलते और पहले फ्लेंनिंग फिशे ना होने के कारण के तो बरतन हमें कराप करने पड़े है अगर पेले हैं इसमें ड्लते तो बन जाएगी वही उम्मीद पर धारे उत्रे हमारे ब्लेंडर में गलंग अलग यह तो ना हम यह दूणी अ यह क्या भात हुई इंसान को दूप लगने से कलर चेंज होता है हावा देगो अब दालें के सबसे में चीज जो की है नीबू कुछी से फूले नहीं समाते हुए पारूल तो और हम क्या खाने वैला चट्टी के साथ में रोटी काएंगे यह कुछ और तैयारिया भी है मैं जारहु हूं जारहू हूं जारहू कि चटनी आ रही है चटनी आ रही है मुझे टेस्ट करने के लिए विश्मिलक थोड़ी और का थोड़ी और का थोड़ी और का थोड़ी तो आप्टर चटनी हमारा नेक्स एड्वेंचर जो हने वाला है वह है अपी जो हम अल्मॉस्ट चार पांदिर पहले लेकर आये थे उस दिन खाने की बड़ी इच्छा हो दी लेकिन इंते पके वे थे ही नहीं हमें वेट करना पड़ा फिर हम भूल गए यसे कि हमरे पास पापीटा भी है तो लेट्स इ पापीटा इस नाट लुकिंग इन गुड़ शेप बट यह जो रहता है यह से बाहर बार से रहता है इसको हम काटके दिखाता है कि कैसा है यह कौन करने वाला है पापाया मुझे काटना पड़ेगा तो आई विल जस्ट गेट वर्क सो कल हमें यह चीज मिली है फ्री की चॉ कि इसको सुखाएं के कैसे तो ही मंचने का कि इसको आप बाहर जैसे कपड़े सुखा देना है सुख जाएगी दूप रहीगी तो अभी अगली तीन दिन तो फुल दूप बे तो यूज इस और उसके बाद में देखना पड़ेगा दूप के साब से भी विल यूज इस इट तो यह रिजल्ट है सुखे के दो गंटे दो गंटे से ज्यादे की मेहनत का पपीदा कट चुका है जिसे मनाएंगे शेक और इसको खाएंगे यह यहां पर कच्रा है जो की और गैनिक कच्रा जो है सब्जियों होगे रहा का वो सब कुछ हम अलग से करते हैं एंड पास में ह गाय है उसको हम यह खिला देते हैं सो इट एक्शली हल्पस अलॉट क्योंकि जो नॉर्मल कच्रा होता है जो ड्राइब वेस्ट है वी की पिट इन इन दिस और यूपन कीप इट फॉर लॉंगर दूरेशन क्योंकि वो स्मैल यह स्टिंक नहीं करता है और गैनिक वेस्ट ज इस वेरी एक्साइब अभी देखते हैं जाके गाय का रेक्शन कैसा रहता है यह उसकी डिष्ट देखके है तरह बहुत ही सही चीज है कि आपको कच्रा कहीं कहीं सेग्रेट कर देते हो और बागी जगर पर बता नहीं कैसे वह आप अगलग डबों में टालते हो तो अल्टि इस तो हमेशा यही सब कुछ खा जाती है वह आगे वाली गाय को विचरी को कुछ मेली नहीं पाता और चोटा बच्चा काफ है और पीछे जो एक शीप है यह डोंट गैट एनीफिंग एनिवेस आपकी बार थोड़ा थोड़ा इनको खिलाऊं सो देखते हैं रुग जा मद्टा लोंच करना पड़ेगा और दिस्टाट करने के लिए होगा कि थोड़ा सा पहले रहलक निकाल दू तुक्त उस सैड ढालू है सो रह्त है अधर शी। बीजी है अधर रुक जा या राइट नंव क्या प्रवार को कि आप भी कि अ घृ नुक है अहीं है अट्रव कर दो अट्रव में तो को अपिट जा जा धाए है यह देखिए सबसे जादा बुक्कड़ अली गाहे है कि स्वारी यार अगली वर कुछ करते हैं ताकि तुम्हें भी खाने को मिले कि तो यह अब वो नॉर्मल वीस्ट है जिसको हम अपने घर पे रख लेंगे कि बाइबाइब कि तो वह हमारा स्टे है यहां पर हम रहते हैं कि अपने खान नहीं जाने को सब्सक्राइब कर दो दो यह था टास्क सो यह था मेरा इस स्रीज का पल अगला यह नहीं अगर को यह थीद लगा अच्छा लगा जो भी लगा एट इस कमें यह बताईए so that I can improve and if you want to view more such videos please do like, subscribe and comment on this video ताकि मुझे इनफ मोटिवेशन मिल्था रहे इस ताप के वीडियो बनाने के लिए और पारूल को भी मोटिवेशन मिल्था रहे क्यों पारूल? yep, we need your support and how they can support? by subscribing to our channel so do like, subscribe and comment to watch more such videos